Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a birth month and pick a card reading लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि ये जो आने वाला साल है ये क्या Surprises आपके लिए लेकर आ रहा है। तो काफी कुछ रहेगा आज की रीडिंग में। आ, ये रीडिंग पहले तो थोड़ी डिटेल रीडिंग होगी। यहाँ पर मैं आपकी पर्सनालिटी के बारे में कुछ बातें बताऊंगी, आ, आपकी करंट सिचुएशन के बारे में कुछ बातें बताऊंगी, सो that आप रिलेट कर सकें आपकी रीडिंग है भी या फिर नहीं है। तो अगर आपकी रीडिंग है इसको आप पूरा देखें, नहीं है आपकी रीडिंग तो कोई बात नहीं, हो सकता है मदर यूनिवर्स को आपको आपके सवालों के जवाब नहीं देने हैं अभी, सो इसको हल्के में लेने का, ओके, टेंशन नहीं लेना है, परेशान नहीं होना है। हो सकता है कि नेक्स्ट रीडिंग में आपके लिए भी मैसेजेस हों। अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगती है तो मैं ज़रूर से लेकर आऊँगी <laughs> अगली बार भी और बहुत जल्दी। सो, uh, क्योंकि ये रीडिंग बर्थ मंथ्स के आधार पर है और pick a card भी है, यानी कि कार्ड्स के आधार पर है, तो बर्थ मंथ्स आपको टाइम स्टैम्प पर दिख जाएंगे। तीन ग्रुप्स हैं, वहां पर आपके बर्थ मंथ्स हैं। देखिएगा कि किस ग्रुप में आपका बर्थ मंथ आता है, उसी की रीडिंग आपने देखनी है। अदरवाइज जो मैंने कार्ड्स की बात करी है तो कार्ड्स मैं आपके सामने रख देती हूँ। सो यहाँ से तीन कार्ड्स मैं रखूंगी, जिनमें से एक कार्ड या फिर दो कार्ड्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपकी इंट्यूशन क्या कहती है। <laughs> Let's see. तो पहला कार्ड है यहाँ पर आपके लिए डाउट। ओके, सो ओके रख लेते हैं ये वाला कार्ड। अगर आपको हो सकता है आपको ये कार्ड चाहिए हो। I release the need to know all the answers. Actually ये इस कार्ड का कैप्शन है, सो मे बी आपको ये करने की ज़रूरत है। हर एक सवाल का जवाब पता ही हो हमेशा ज़रूरी नहीं होता, और हमें इतना पीछे भी नहीं भागना चाहिए कई सारे सवालों के। कई बार ना जवाब हमें अपने समय पर मिलता है। ऑलराइट, सो मे बी इसकी ज़रूरत हो आपको, तो ये कार्ड आपके लिए आया है। दूसरा कार्ड देखते हैं क्या निकल कर आता है। ह्यूमर, यहाँ पर लॉफिंग बुद्धा है। <laughs> I choose to focus on the lighter side of life, दूसरा ऑप्शन है आपके लिए। ये तो मैं सभी को बोलती हूँ <laughs> कि अपनी लाइफ के लाइटर साइड पर फोकस करें, खुश रहें, जो चीज़ें अच्छी हैं उन पर थोड़ा ध्यान ज़्यादा लगाना है। ओके, और अगला ऑप्शन देख लेते हैं आपके लिए क्या है। इमेजिनेशन।
तो ये तीन ऑप्शंस रहते हैं आपके सामने, आप देख लीजिएगा कि कौन सा कार्ड आपको चूज करना है। थोड़ा पास से भी मैं दिखा देती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ऑलराइट गाइज, I am sure आपने एक कार्ड सिलेक्ट कर लिया होगा। सो गाइज, ये जनरल रीडिंग है, याद रहे जनरल रीडिंग के जैसे आपने इसको देखना है और ये एक genderless रीडिंग है, इसको कोई भी देख सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता है। तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, आप आराम से रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। इसके अलावा कोई जानकारी आपको चाहिए तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लें। अगर आपको जानना है कि आपको फ्री Tarot Card Readings कैसे मिलेंगी या पेड Tarot Card Readings कैसे मिलेंगी या क्रिस्टल्स आप कैसे ले सकते हैं या किस तरीके से मैं एनर्जाइज करके आप तक पहुंचाती हूँ, किस तरीके से मैं हीलिंग करती हूँ, तो हर एक सवाल का जवाब आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। अदरवाइज आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहां पर कुछ ना कुछ मैं लेकर आती रहती हूँ, आ, कुछ नया कर रही हूँ तो उसका अपडेट देती हूँ, साथ ही साथ कुछ रेमेडीज, स्विच वर्ड्स, ये सब कुछ शेयर करती हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं उसमें तो मुझे वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलराइट गाइज, तो शुरू करेंगे हमारी ये रीडिंग, देखेंगे कि क्या कुछ आप रिसीव करेंगे इस न्यू ईयर पर। चलिए, all the best. Hey guys, तो जिन्होंने भी चूज किया है ग्रुप नंबर वन को एंड कार्ड नंबर वन को, जो कि है doubt, <laughs> I release the need to know all the answers. तो मैं भी आपको इस मैसेज uh, की ज़रूरत थी, that's why ये कार्ड यहाँ पर है। तो चलिए देखते हैं कि न्यू ईयर पर आपको क्या Surprises मिलने वाले हैं। तो शुरू करेंगे हम टैरो कार्ड से और उसके बाद ऑरेकल कार्ड्स भी आप लोगों के लिए रहेंगे इस रीडिंग में। ऑल राइट, लेट्स सी आपकी लाइफ में चल क्या रहा है अभी हाल फिलहाल में, <laughs> उसका पता लगाते हैं। Pile number one, pile number one, pile number one. Okay, Ace of Pentacles, Knight of Pentacles, Five of Wands. आहा, पूरा फोकस आपका आपके करियर पर है हाल फिलहाल, और कोई भी चीज़ आपको उतनी इम्पॉर्टेंट नहीं लग रही है या किसी भी चीज़ को आप प्रायोरिटी नहीं देना चाहते। हाल फिलहाल में आप चाहते हो कि फाइनेंशियली आप स्टेबल हो जाओ और इसके लिए मेहनत कर रहे हो, आगे भी बढ़ते हो, लेकिन आपके रास्तों पर ढेर सारे ऑब्स्टिकल्स आ जाते हैं। जब भी आप कुछ नया करने जाते हो तो, या जो पुराना कर रहे हो उसी को थोड़ा you know बढ़ाने की कोशिश करते हो, कुछ क्रिएटिविटी लेकर उसको you know represent करने की कोशिश करते हो तो दिक्कत आ जाती है। कभी कोई तो कंपटीशन में आ जाता है, कभी कुछ लोग ऐसे हैं जो विरोध करने लग जाते हैं, कभी फैमिली सपोर्ट नहीं करती, या जब फैमिली सपोर्ट करती है तो आपके फ्रेंड्स को आपका काम करने का तरीका पसंद नहीं आता, या आपके अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो आपके पार्टनर की तरफ से कुछ इश्यूज हो जाते हैं कि आप पूरा दिन काम ही कर रहे हो और हमारी तरफ ध्यान नहीं देते, या फिर कुछ और दिक्कतें आ जाती हैं, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज भी हो सकते हैं। कुल मिला के ऑब्स्टिकल्स बहुत हैं। मेहनत कर रहे हो, ईमानदारी से आगे बढ़ना चाहते हो, लेकिन परेशानियां आ जाती हैं बार बार। हो सकता है आपको अभी double five, triple five, five zero five या कोई भी ऐसे नंबर्स दिखते हों जिनका सम फाइव बनता हो, ऐसा हो सकता है, क्योंकि ये जो नंबर है ना ये ट्रांसफॉर्मेशन का होता है और ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन का, ट्रांसफॉर्मेशन कई तरीके के होते हैं, राइट। कुछ तो हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर आपको ट्रिपल फाइव या डबल फाइव दिख रहा है ना, तो ये ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन होता है जो कि टाला तो बिल्कुल भी नहीं जा सकता, आपको फेस करना ही करना है। और आपको आइडिया लग जाता है कि ये ट्रांसफॉर्मेशन पक्का आपको दुखी करेगा, ऐसा है। आपको इंट्यूशन आ जाती है जैसे आपको ट्रिपल फाइव दिखता है। ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ा है ट्रिपल फाइव के बारे में, वो आपको अंदर से बेचैनी होगी कि कुछ तो है, कुछ ऐसा लगेगा कुछ गड़बड़ होने वाली है। हालांकि होता वो अच्छे के लिए है, लेकिन ये थोड़ा हैवी एनर्जी के साथ आता है ये एंजल नंबर। तो हो सकता है कि आपको आजकल वो महसूस होता हो, वो heavy energy and health issues भी, एंड स्ट्रेस होता होगा। कई बार समझ नहीं आता होगा कि रीजन क्या है, हमें क्यों गुस्सा आ रहा है, अगर फ्रस्ट्रेशन होती है तो क्यों हम फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, समझ नहीं आ रही चीजें। तो ऐसा आपको हो सकता है लगता हो। एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकती है आपकी राशि, या Capricorn, Virgo, Taurus. Capricorn, Virgo, Taurus के ज्यादा चांसेस हैं लगता है। यहाँ पर काफी धैर्य है आप में और आप जल्दी ना कोई काम शुरू नहीं करते, ऐसी आपकी आदत है। धैर्य से आगे बढ़ना, सोच समझ कर फैसला लेना, भले ही थोड़ा टाइम लगे, आपको उससे फर्क नहीं पड़ता। आप जल्दबाजी में काम करने वालों में से नहीं हो। तो जब इतना सोच समझ कर काम करते हो और फिर भी दिक्कतें आती हैं तो वो चीज़ थोड़ी सी आपको परेशान कर देती है कि अब और कितना वेट, ऐसा। I think आपका सपना है आपका खुद का घर खरीदना या फिर कोई स्कूल खोलना या योगा सेंटर खोलना, कुछ ऐसा है। और उसको पूरा करने के लिए आपको पता है कि आपको धैर्य रखना ही पड़ेगा, लेकिन शुरुआत तो हो। ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी से हो जाए, लेकिन शुरुआत तो हो कम से कम। Yes, ace of wands, judgement. आपको लगता है कि आपको जहां पर एक्शन लेना चाहिए था आपने लिया, और अब पूरी तरीके से ये भगवान पर है, यूनिवर्स पर है कि कब वो आपकी मेहनत का फल आपको दें। आपकी तरफ से अब कोई कमी नहीं रही है, ये आपको पता है अच्छे से। चाहे आपके इंट्यूशन ने आपको ये बोला या फिर किसी ने आपको बताया कि आपको अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, अब समय है, आ, कह सकते हैं डिवाइन टाइमिंग जब आएगी तो आपकी मेहनत का फल आपको मिलेगा। एक चीज़ और भी है कि आपको लगता है इससे ज़्यादा आप कर भी नहीं सकते, ये है जितना बन पड़ रहा था आपने कर लिया। अभी आप पॉज में हो, लेकिन सोच जो है वो आपके करियर के आसपास ही घूमती रहती है और कोई चीज़ अभी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। You think कि करियर बन जाए, आप सेटल हो जाओ, उसके बाद बाकी की चीज़ें देखी जाएंगी। अभी हाल फिलहाल में यही चाहिए। और अगर आप स्टूडेंट हो तब भी वही चीज़ है, आपको अभी यही है कि आप जो डिग्री पाना चाहते हो वो आपको मिले, बाद की सारी चीज़ें बाद में देखी जाएंगी। भी करियर इंपॉर्टेंट है, वही है आपके लिए। हम्म, तो चलिए देखते हैं कि ये जो नया साल है ये आपके लिए क्या कुछ लेकर आएगा। Let's see. Passion number 7, हो सकता है आपका डेस्टिनी नंबर 7 हो, नंबर 5 भी हो सकता है, एंड मुझे ऐसा लगता है कि 8 भी हो सकता है। 5 7 8 मिलता आपको वो है जो आप मैनिफेस्ट करते हो, लेकिन थोड़ा देरी से मिलता है। ये चीज़ मैं महसूस कर पा रही हूँ आपके लिए जो कार्ड्स हैं सामने उनसे, कि आप ये यूनिवर्स को नहीं कह सकते, भगवान को ये नहीं कह सकते कि आपने मुझे ये नहीं दिया, मतलब जो मैंने मांगा वो मुझे नहीं दिया। देते तो वो हैं, लेकिन देरी से देते हैं। कई बार इतनी देरी हो जाती है कि शायद वो चीज़ फिर आपको चाहिए ही नहीं रहती। टाइम के बाद होता है ना कि वो नीड ही खत्म हो गई, या उसके प्रति जो पैशन था वही खत्म हो गया, अट्रैक्शन था वही खत्म हो गया। उसके बाद यूनिवर्स ने वो चीज़ आपके सामने लाकर रखी, लेकिन फिर आपको लग रहा है कि अब, अब मुझे ज़रूरत नहीं है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये होता है। आप बताइएगा मुझे कितना आपसे ये रेजोनेट कर रहा है। तो पहला कार्ड आपके लिए आया है बीट रूट पैशन का। मैं बताऊंगी सब कुछ क्या कुछ है उनका मतलब। ओके, हेल्थ की मैंने बात करी थी और यहाँ पर ये कार्ड हाजिर है। एक कार्ड इस डेक से और मैं निकालूंगी। नंबर 19 आ गया यहाँ पर, strength. Hmm, bottom of the deck है सक्सेस। सो कंग्रेचुलेशंस। और सारे कार्ड्स का मतलब तो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इसका मतलब तो आपको वैसे ही पता है। और अगर आप इस कार्ड को देखोगे तो यहाँ पर एक की बनी हुई है, सो, जिसका मतलब है कि सक्सेस की जो की है वो कहीं ना कहीं ये न्यू ईयर आपके लिए लेकर आएगा। आपको हमेशा लगता है ना कि इतनी मेहनत करने के बाद भी, इतनी सारी प्लानिंग करने के बाद भी ये ऑब्स्टिकल्स क्यों आ जाते हैं, आप रुक क्यों जाते हो? क्योंकि तैयारी आपकी हो जाती है, बट नाइट ऑफ पेंटिकल है यहाँ पर। नाइट ऑफ पेंटिकल्स की जो एनर्जी है वो बहुत ही स्लो होती है। जैसे कई बार लोग रिलेशनशिप के लिए भी रीडिंग लेते हैं और ये कार्ड आता है उनके लिए, तो मैं उनको वही बताती हूँ कि भाई आप जिस चीज़ का वेट कर रहे हो ना, कमिटमेंट लेने का या शादी का या एंगेजमेंट का, तो अभी उसमें अच्छा खासा टाइम है, तो वेट करना बंद कर दो, सरेंडर कर दो। यूनिवर्स को जब ठीक लगेगा यूनिवर्स वो काम कर देगी। वेट मत करने बैठो, वेट करोगे तो एक एक दिन काटना मुश्किल हो जाएगा। और ये एनर्जी बहुत स्लो है, स्टेबल है। ऐसे अगर कोई पूछे कि बंदा कैसा है, लॉयल है या फिर नहीं, टिकेगा या फिर नहीं, तो उसके लिए कार्ड बहुत अच्छा है। यही अगर करियर के बारे में लोग पूछते हैं और ये कार्ड आ जाए तो मैं उनको बताती हूँ कि जॉब कहीं नहीं जाएगा या ये बिजनेस है ये कभी बंद नहीं होगा, लेकिन ग्रोथ धीरे धीरे धीरे। अगर वही अगर पार्टनर की बात है, लॉयल है या फिर नहीं, तो बहुत लॉयल है, टिका रहेगा, जाएगा कहीं नहीं, लेकिन चीजें धीरे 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 करके आगे बढ़ेंगी। ठीक है, तो <laughs> यहाँ पर ये कार्ड बहुत पॉजिटिव है लेकिन स्लो एनर्जी के साथ। तो हो सकता है आपको कई बार ये लगता हो कि इतना ये इतनी चीजें स्लो क्यों चल रही हैं आगे, ऐसे करके क्यों बढ़ती हैं, तो वो रीजन जो है वो आपको पता लग जाएगा कि क्या रीजन है। न्यू ईयर जो है इस समस्या का हल लेकर आएगा। ऐसा भी हो सकता है कि कोई रेमेडी आपको बताई जाए, हर्ब्स से जुड़ी हुई, या कोई वाइट स्पेल हो सकता है जो कुछ चीज़ों को इकट्ठा करके आपको बोला जाए करने के लिए। जैसे जो स्पेल्स मैं बताती हूँ ना कि भाई जो करी पत्ता है या फिर लौंग है, या फिर कई बार मैं और भी चीज़ें बताती हूँ चावल के साथ, चांदी के सिक्के के साथ, कि ये चीज़ें आप रेमेडीज़ अपना सकते हो, इनके साथ में वाइट स्पेल कर सकते हो। तो ऐसा भी हो सकता है कि कोई आपको ऐसा तरीका बताए जिससे कि आपकी ये जो ऑब्स्टिकल्स हैं ये हट जाएं, रास्ता आपके लिए खुल जाए। ये पहला मैसेज तो आपके लिए ऐसा है कि आप समझ सकते हो, मैं नहीं भी बताती तो सभी को पता है सक्सेस का मतलब क्या है। दूसरा, यहाँ पर जो आपके लिए मैसेज आता है वो ये कि तो आपकी हेल्थ अच्छी हो जाएगी। अगर हेल्थ कहीं ना कहीं ऑब्स्टिकल बनती है तो हेल्थ में आपके सुधार होगा। जैसे ही न्यू ईयर लगेगा तो 2023 का जो प्रभाव था आपके ऊपर, हो सकता है आप पर शनि की, शनि का प्रभाव हो, साढ़े साती वगैरह हो, ढैया हो, या कुछ और ऐसे ग्रह थे जिनके चलते आपकी हेल्थ अच्छी नहीं थी। आ, पूरा साल आपकी जो हेल्थ है वो कहीं ना कहीं ऊपर नीचे ही होती रही। तो 2024 में ऐसा होगा कि जैसे ही दूसरा आई मीन 2024 का साल लगेगा वैसे ही आपकी हेल्थ में सुधार होना शुरू हो जाएगा। अब कल ही मुझे एक गुड़िया का मैसेज आया, वो बोल रही थी कि फाइनली जो मेरे हेल्थ इश्यूज थे वो कम होने लग गए हैं, I am very happy. मैंने स्क्रिप्ट राइटिंग करी, उससे काफ़ी मुझे फ़ायदा मिला, मुझे क्रिस्टल से फ़ायदा मिला। तो मैं शेयर करने वाली थी वो मैसेज, लेकिन फिर मुझे लगा पता नहीं उसको अच्छा लगेगा नहीं लगेगा, देन शेयर नहीं किया। लेकिन हाँ, मैसेजेस ऐसे आ रहे हैं। तो क्या होता है ना, कई बार चीज़ें वही हैं लेकिन समय के साथ काम करती हैं। <laughs> अब क्योंकि ये धीरे धीरे करके साल जा रहा है तो उसको वो सारी चीज़ें और ज़्यादा असर दिखाने लग गई। ये भी हो जाता है। स्क्रिप्ट राइटिंग एंड मैनिफेस्टेशन का भी वही होता है। जैसे लोग बोलते हैं ना कि हमने ये मैनिफेस्ट किया हमें मिला नहीं, मैं उनको कई बार बोलती हूँ डिवाइन टाइमिंग का वेट करो। आपने अगर मैनिफेस्ट किया है, मैनिफेस्टेशन आपकी वो हो गई, वो मतलब प्रक्रिया आपने रखी है सामने, चलाया है आपने वो सब कुछ, तो उसका रिजल्ट आपको मिलेगा जरूर। ऐसा नहीं हो सकता कि वो खाली जाए। हो सकता है इस महीने नहीं हो, नेक्स्ट मंथ हो, नेक्स्ट ईयर हो, लेकिन होगा जरूर, धैर्य रखो। तो वही चीज है। तो नेक्स्ट ईयर कहीं ना कहीं आपकी हेल्थ अच्छी हो जाएगी। अगर इस साल आपने कुछ रेमेडीज अपनाए हैं, अगर इस साल कुछ भी प्रार्थना करी, मन्नत मांगी है, नेक्स्ट ईयर से चीज दिखेगी। आ, एक मैसेज आपके लिए ये है कि आपका जो पैशन है एग्जैक्टली क्या है वो आपको समझ आएगा। हो सकता है कि अभी आपके करियर के लिए आप जो भी मेहनत कर रहे हो, मतलब आपका जो जो फील्ड आपने अपनाया है वो ऐसा है जिसमें पैसा अच्छा है, हो सकता है वो आपका पैशन ना हो, कई बार ऐसा भी हो जाता है। तो यूनिवर्स उस तरफ आपको सक्सेस नहीं देती। आप वो कर रहे हो जहां से पैसा आ रहा है, वो नहीं कर रहे जो आपका इंटरेस्ट है। और ये मैं कई लोगों को बोलती हूँ कि आप वो करिए जो आपका इंटरेस्ट है, सक्सेस फिर आपके पीछे भागेगी। कहते हैं वो थ्री इडियट मूवी में कहता था ना आमिर, चीजें कहीं ना कहीं वैसे ही काम करती है। और वो मूवी बहुत अच्छा मैसेज है इन्हीं सारी चीजों के लिए, राइट। तो वो है, तो हो सकता है आपको समझ आए कि आपका पैशन क्या है, या फिर अपने पैशन को किस तरीके से बढ़ाना है। मे बी आप एक ही टेक्निक के साथ आगे बढ़ रहे हो, वही तरीका बार बार अपनाते हो, फेल हो जाते हो, तो कोई नया तरीका हो सकता है आप अपनाएं। और साथ ही साथ यहाँ पर मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं कि कहीं ना कहीं एक एक मजबूती आपके अंदर आ जाएगी वापस से कुछ नया करने के लिए, या फिर जो लोग आपके रास्ते में आते हैं उनको फेस करने के लिए, उनसे फाइट करने के लिए। अब जैसे कि यहाँ पर फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, तो फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी कैसी होती है? कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जी। तो जहां पर झगड़े हो रहे हैं, बहस हो रही है, कंपटीशन है, लोग एक दूसरे को डीमोटिवेट कर रहे हैं, ये सारी चीजें होती हैं फाइव ऑफ वॉन्ड्स में। अब चाहे वो एक फैमिली में हो, चाहे सोसाइटी में, चाहे रिलेटिव्स में, चाहे फ्रेंड्स में, चाहे कहीं भी हो सकता है, आपके कोलीग्स के साथ, आपके बॉस के साथ, या जो वही कंपटीशन में जो लोग खड़े हैं उनके साथ। तो कुछ ऐसा होगा कि या तो आप उनसे फाइट करोगे नेक्स्ट ईयर, वो मजबूती अंदर आ जाएगी, या उनको फेस करोगे। फेस करने का मतलब है कि सामने से जाकर उनसे बात करोगे कि भाई क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है, ऐसा है, बीच का रास्ता निकालते हैं, ये सारी चीजें। या फिर कुछ ऐसा होगा कि आप सुनना बंद कर दोगे। ये भी, इसके लिए भी ना मजबूती चाहिए कि कोई कुछ बोल रहा है और आप एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दो। आप बताओ, चाहिए इसके लिए स्ट्रेंथ या नहीं? <laughs> ऐसे बोलने में लगता है कि अरे वो बोल रहे हैं सुनो, दूसरे कान से निकाल दो, लेकिन नहीं निकलता दूसरे कान से, है ना, वो दिल में बैठ जाती है बात, बीच में ही अटक जाती है। तो इसके लिए भी हिम्मत चाहिए, तो वो हिम्मत कहीं ना कहीं नेक्स्ट ईयर आपको मिलेगी। Very positive reading, right. Love partnership की एनर्जी है, यहाँ पर कार्ड आया है आपके लिए। सो, हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर आपको आपका true soulmate, destined partner, perfect match मिल जाए। लव पार्टनरशिप का कार्ड आया है और खुद से ही गिरा है वो, सो पॉसिबिलिटीज हैं इसके लिए। एंड यहां पर आपके लिए कार्ड आता है अबंडेंस का, नंबर भी है डबल एट। ओके, तो जिस अबंडेंस का आप वेट कर रहे हो, जिस तरीके से आप चाहते हो कि आपका करियर बने, जिस जगह पर आप खुद को देखना चाहते हो, जो स्टेबिलिटी चाहते हो अपने जीवन में, वो आपको मिलने वाली है, चाहे वो पर्सनल लाइफ को लेकर भी क्यों ना हो। ओके, यहाँ पर अगेन नंबर सेवन है फॉर यू, तो पर्सनल ग्रोथ की बात करता है। तो कई सारी चीजें आपको आपके आपका जो पर्पस है उससे भी पता चलेंगी। जो हमारा सोल, हम मैं सभी को बोलती हूँ कि अपना सोल पर्पस आप फॉलो करो, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी। लेकिन सोल पर्पस पर बहुत कम लोग ध्यान देते हैं। मैं वीडियोस भी डालती हूँ ना, तो बहुत ही कम लोग देखते हैं, क्योंकि उनको नहीं पता कि ये एग्जैक्टली कैसे काम करता है। ये एक तरीके से चाबी है आपके सक्सेस की। तो कहीं ना कहीं आपका जो सोल पर्पस है वो भी आपको समझ आएगा, क्योंकि डिवाइन टाइमिंग आ रही है, जजमेंट का कार्ड है, और मैंने आप, आपके पैशन की भी बात करी, तो मे भी आपका पैशन आपके पर्पस से जुड़ा हुआ है, तो उसकी भी कहीं ना कहीं मतलब उसको लेकर आप रियलाइज करोगे कि ये चीज इस तरफ मुझे ध्यान देना चाहिए। देन आपकी पर्सनल ग्रोथ भी होगी। एंड सी अगेन यहाँ पर सेवन सेवन है फॉर you spirituality. तो मे बी ये जो जर्नी है आपको स्पिरिचुअलिटी के और करीब लेकर जाए। ऑलरेडी आप हो ही, क्योंकि इसीलिए आप रीडिंग देख रहे हो, अदरवाइज तो आप देखते नहीं। हो सकता है और डीप जाने की जरूरत है। अगर आपका डेस्टिनी नंबर सेवन है गाइस, तो फिर आप समझ जाओ कि अगर आप स्पिरिचुअलिटी में नहीं उतरते हो, आ, लाइफ आपकी बहुत मुश्किल रहती है। ऐसा है जिनका डेस्टिनी नंबर सेवन होता है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ। ट्रस्टिंग your intuition, तो ऐसा होगा uh, ये न्यू ईयर कि कुछ चीजें आपके जीवन में ऐसी घटेंगी जिनसे कि आपको समझ आएगा कि आपकी इंट्यूशन जो बोलती है वो बिल्कुल सही होता है। एक्चुअली हम सभी की इंट्यूशन सही ही बोलती है, लेकिन हम सुन नहीं पाते, कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारा दिमाग कह रहा है, इंट्यूशन कह रही है ऐसा। बट आपको पता चल जाएगा कि ये आपकी इंट्यूशन है और आपको आपकी इंट्यूशन की सुननी चाहिए। कुछ फैसले आप लोगे, लेने पड़ेंगे आपको, और उस वक्त अकेले, मतलब किसी की सलाह लिए बगैर अपनी इंट्यूशन की सुनकर आप फैसला लोगे और आपका फैसला सही होगा। Then इसके बाद आपका जो कनेक्शन है एंजल्स के साथ, यूनिवर्स के साथ, गॉड के साथ, वो आपको समझ आएगा। और फाइनली आपके सारे फैसले धीरे धीरे करके फिर आगे चलकर सारे सही होंगे 2024 में, ठीक है ना। एंड यहाँ पर है एक्सीडिंग एक्सपेक्टेशंस। थोड़े से एम्बिशियस भी हो सकते हैं आप नेक्स्ट ईयर, और अच्छी बात है, एम्बिशियस होना बुरा नहीं है। अगर स्पिरिचुअलिटी को साथ लेकर चल रहे हो तो बहुत अच्छा है। अगर स्पिरिचुअलिटी को छोड़कर काफी सारी चीजें आप एक्सपेक्ट करते हो और एम्बिशियस बन जाते हो तो ये थोड़ा आप, आप अपने दुखी होने का बंदोबस्त करते हो, ऐसा है। And this is your third card. So ये कार्ड बताता है कि नेक्स्ट ईयर ऐसा होगा, I mean new year पर ऐसा होगा कि आ, कुछ आपको साइंस ऐसे मिलेंगे, कुछ इंडिकेशंस ऐसे मिलेंगे जिससे कि आपको ये भरोसा हो जाएगा कि अब आप रिलैक्स रह सकते हो, अब आपको और ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। जितनी मेहनत आपने करनी थी इस साल कर ली है, अब नेक्स्ट ईयर वही है कि बोलते ना भोगने का समय <laughs> तो वो है आपके लिए। जितना आपने बोया है आप उसको नेक्स्ट ईयर काटोगे। तो और जो फसल आपकी है वो भी काफी अच्छी है, काफी सुंदर है, सो don't worry. <laughs> ये भोगने काटने बोने वाली चीजें ना कभी कभी लगता है अरे ये बहुत कार्मिक है, कुछ पेनफुल होगा, ऐसा नहीं है। काफी अच्छा साल आपके लिए रहेगा। और मैंने I think जो डेस्टिनी नंबर का रीडिंग किया था उसमें भी मैंने बोला था कि नंबर सेवन जिनका है, अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो आप जरूर देखें। उसमें मैंने बताया था कि नंबर सेवन जिनका डेस्टिनी नंबर है काफी पेनफुल इंसिडेंट्स उनके साथ होते रहते हैं, लेकिन 2024 उनके लिए बहुत अच्छा है। अब हाँ, अगर आपका डेस्टिनी नंबर सेवन नहीं है फिर भी रीडिंग आपकी है, आपसे अगर रेजोनेट कर रही है तो, लेकिन मैं बताया कि अगर है तो ये एक कंफर्मेशन है फॉर you. चलिए देखते हैं और क्या आप रिसीव करने वाले हैं। हैंड रिटन मैसेजेस भी हैं गाइज, वो भी देखने हैं मुझे आपके लिए। सो, आप क्या रिसीव करने वाले हैं? बटरफ्लाई यहाँ पर आया है, मिस्टर प्रिंस और मिस प्रिंसेस नॉकिंग। तो ये कार्ड पहले भी आया था जिसमें लव पार्टनरशिप की बात करी गई थी, तो कोई तो आपको मिलने वाला है। अगर आप सिंगल हैं सो कंग्रेचुलेशंस, ये मैसेज I think आपको अच्छा लगेगा। And new things will be obtain, और कुछ नई चीजें भी होंगी, प्राप्त होंगी आपको नए साल पर। इसके साथ ही साथ नया एक्सपीरियंस होगा लाइफ का। बटरफ्लाई जो है ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाती है, दर्शाती है, सो एक नया चेंज है। इसके अलावा यहाँ पर I think ये पहली बार ही आया है कार्ड रीडिंग में, ten flowers, double happiness double profit पहला मैसेज है, बोनस और increment, stability in family, fertility. All right, <laughs> congratulations guys. So I think जितने आपके डाउट्स हैं वो क्लियर होंगे। uh, इन्हीं सवालों के जवाब आप ढूंढ रहे थे, जवाब आपको मिलेंगे और uh, धैर्य का फल, मीठा मीठा फल आपको मिलने वाला है। इसका तो आप स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि ये कार्ड I think पहली बार आया, इससे पहले कभी नहीं आया रीडिंग में। इतने टाइम से मैं ये डेक यूज कर रही हूँ। सो सो मैसेज एक कार्ड में और निकालूंगी। All right, sure success in interview. तो अगर आप इंटरव्यू देने का सोच रहे हो तो सक्सेस है यहाँ पर। सक्सेस का पहले भी आपके लिए कार्ड आया हुआ है। बेटर टाइम्स अहेड, आने वाला समय बहुत सुंदर है। And negativity will be removed, और किसी भी तरीके की निगेटिविटी है वो पूरी तरीके से हट जाएगी क्योंकि टाइम अच्छा आ रहा है, राइट। सो ये सब कुछ आप रिसीव करेंगे। इसके साथ ही साथ हैंड रिटन मैसेजेस भी देख लेते हैं, इतने सारे मैसेजेस हैं। सो, ये मैसेजेस मैं निकाल रही हूँ, let's see क्या है आपके लिए। तो पहला मैसेज है यहाँ पर आंसर्स अगेन। सो <laughs> यहाँ पर आपके लिए मैसेज था कि हर एक सवाल का जवाब आप तुरंत के तुरंत जान ही लें, ज़रूरी नहीं है उसके बारे में सोचे भी नहीं। और ऐसा होता है जब हम सरेंडर करते हैं तो तुरंत हमें वो चीज़ मिल जाती है जिसके लिए हम तड़प रहे होते हैं। तो आपको आंसर्स मिलने वाले हैं।
Then uh, आपके लिए मैसेज है you will connect to the universe. Universe के साथ में आपका कनेक्शन बनेगा, जो कि इंट्यूशन की एनर्जी आ रही थी, मैसेजेस आ रहे थे, वो इसी को लेकर थे। रीयूनियन, तो अगर रीयूनियन आपको चाहिए तो वो हो सकता है न्यू uh, ईयर पर। And someone will meet you, और कोई आपसे मिलेगा, समवन स्पेशल। सो गाइज, ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो ये रीडिंग। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करी है तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thanks a lot. फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hey guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है कार्ड नंबर टू को एंड ग्रुप नंबर टू को, तो चलिए देखते हैं आपके लिए ये न्यू ईयर क्या Surprises लेकर आता है। Humour, I choose to focus on the lighter side of life. इस मैसेज को पढ़िए, लिखिए, बार बार पढ़िए, समझिए और इसको अप्लाई करिए अपने लाइफ में। ओके, हम सभी को यही करना चाहिए। लाइफ का जो लाइटर साइड है, जो खुशियां हैं, जो अच्छे अच्छे मोमेंट्स हैं, प्यारे प्यारे पल हैं, उन पर ध्यान देना चाहिए, ना कि प्रॉब्लम्स पर, ना कि पास्ट की पेनफुल मेमोरीज पर। अच्छा बुरा टाइम आता रहेगा, वो रुक नहीं सकता। तो खुश रहने के लिए हमें क्या करना है, जो चीज़ें हमें खुशी देती हैं, जिन चीज़ों से मन हल्का होता है, उन पर फोकस करना है, और जो चीज़ें पेनफुल हैं, हमें भारी एनर्जी में डालते हैं, लो एनर्जी में डालते हैं, उनको थोड़ा अवॉइड करना है। खुद से नहीं हो पा रहा है तो लोगों की हेल्प लो। ऑलराइट, ओके, सो रीडिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं देखूंगी टैरो कार्ड्स और उसके बाद ऑरेकल कार्ड्स भी रहेंगे। मैं देखूंगी करंटली आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, थोड़ा आपकी पर्सनालिटी के बारे में भी बताऊंगी, और उसके बाद देखूंगी कि ये जो न्यू ईयर है ये आपको क्या Surprises देगा। This is the first card, King of Wands. Second card, King of Cups. Okay, and the Hermit. Okay.
हम्म, दो सिनेरियोज हैं जो कि मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी। पहला, मुझे ऐसा लगता है कि उन लोगों ने इस कार्ड को चूज किया है जो कि अभी हाल फिलहाल में ये समझना चाहते हैं कि वो आखिर है क्या। ये जो हर्मिट मोड है, सेल्फ रियलाइजेशन का मोड इसको बोलते हैं, यानी कि जब इंसान को ये लगता है ना कि वो कौन है, वो यहाँ कैसे है, वो यहाँ क्यों है, ये जब सवाल मन में आते हैं, सोचता है और चीज़ों को ऑब्जर्व करता है एंड कहीं ना कहीं सोशल मीडिया से इसलिए खुद को दूर कर लेता है एंड कई बार यूं ही रोने लग जाता है, फिर कई बार खुश हो जाता है, फिर you know बहुत मूड स्विंग्स होते हैं, ये सब कुछ होता है। ये एक पीरियड होता है सभी के लाइफ में। तो जब आप ऐसे टाइम से गुजर रहे होते हो तो इसको हर्मिट का टाइम बोला जाता है। ओके, सो मुझे ऐसा लगता है कि आप उसी मोड पर हो, अभी उसी टाइम में हो, जानने की कोशिश कर रहे हो कि आप एग्जैक्टली हो क्या। कुछ लोग बोलते हैं आप बहुत हंसमुख हो, कुछ लोग बोलते हैं आप इंट्रोवर्ट हो, कुछ लोग बोलते हैं आप बहुत मेहनती हो, कुछ लोग कहते हैं आप आलसी हो, कुछ कहते हैं आप बहुत हैंडसम हो, कुछ कहते हैं अरे आप अच्छे नहीं लगते, राइट। तो लोगों की बातें वो भी कहीं ना कहीं आपके दिमाग में चलती हैं और आपको खुद से क्या महसूस होता है जब आप शांति से बैठते हो, मेडिटेशन करते हो, क्या लगता है कि क्या हो, वो सारी चीजें दिमाग में चलना और ये सब कुछ, इतना सारा केओस होना, वो सब कुछ कहीं ना कहीं है अभी हाल फिलहाल में। तो मे बी आप इस पीरियड से अभी जा रहे हो, ऐसा आप, अभी आप जानने की कोशिश कर रहे हो कि आप क्या हो। वो आप वो हो जो एक कैटेगरी के लोग कहते हैं कि आप बहुत हार्ड वर्किंग हो, या फिर आप वो हो जो लोग कहते हैं कि आप लेजी हो, या वो हो जो कहते हैं आप बहुत हंसमुख हो, या वो हो जो लोग कहते हैं कि आप बहुत गुस्सेबाज हो। क्या हो ये जानना, समझना, लाइफ क्यों आपको मिली, रीजन क्या है, आपको क्या करना है, आप करने के लिए क्या आए हो इस दुनिया में, पर्पस क्या है, मतलब मैं क्यों हूँ, कुछ कुछ तो रीजन होगा क्यों मुझे यहाँ पर लाया गया। ये सारे सवाल कहीं ना कहीं अभी हाल फिलहाल में चल रहे हैं आपके मन में। एंड I think यही जो सवाल हैं यही आपको कार्ड्स की तरफ खींच कर लाए हैं, टैरो कार्ड्स की तरफ, जानने के लिए कि एग्जैक्टली क्या रीजन है आपकी इस दुनिया में होने का। दूसरा मुझे लगता है जो सिनेरियो मैं शेयर करना चाहती थी वो ये कि शायद आपकी लाइफ में दो लोग हैं जिनके साथ में अभी आप डील कर रहे हो, आप नहीं समझ पा रहे हो कि किस व्यक्ति के साथ आपको आगे बढ़ना चाहिए या कौन सा वो व्यक्ति है जो आपके सवालों के जवाब आपको देगा या फिर आपको हील करेगा। अगर ये लाइफ पार्टनर की बात है तो आपको एक ऐसा लाइफ पार्टनर चाहिए जो कि बैलेंस्ड हो। तब कभी तो जब लॉजिकल होने की बात आए तो अपने लॉजिक्स रखे, जहाँ पर इमोशनल होने की बात है वहाँ पर इमोशनल होए, और जहाँ पर स्पिरिचुअल होने की बात है वहाँ पर स्पिरिचुअल भी वो हो, एक ऐसा पार्टनर। बट ये जो दो लोग हैं ये आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहे हैं। एक व्यक्ति है वो काफी अट्रैक्टिव है, काफी लॉजिकली सोचने वाला, समझने वाला या वाली <laughs> genderless रीडिंग है, एक पर्सनैलिटी है वो, आ, फैसले उनके हमेशा सही होते हैं क्योंकि वो कभी दिल से फैसला नहीं करते, दिमाग से करते हैं। दूसरा जो व्यक्ति है वो दिल की सुनने वाला है एंड बहुत ही काइंड हार्टेड एंड uh, बहुत ही लविंग पर्सनालिटी है, uh, लेकिन उनके कुछ फैसले गलत हो जाते हैं क्योंकि वो थोड़ा दिल से काम ले लेते हैं। अब आप नहीं समझ पा रहे कि आपको किसके साथ जाना चाहिए। अट्रैक्ट I think आप इनसे होते हो, लेकिन फिर आपको लगता है कि इमोशनली ये कभी भी आपको संतुष्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये, ये इतना इमोशंस को इम्पोर्टेंस नहीं देते, तो आप इनकी तरफ रुख करते हो, इनकी तरफ करते हो तो आपको लगता है कि ज़िंदगी में पहले से ही इतनी परेशानियां हैं, डिफ़िकल्टीज हैं, उनको हैंडल करने के लिए, और आप, आप खुद को इमोशनल मानते हो तो आप कहते हो ये भी इमोशनल, मैं भी इमोशनल, तो कैसे गाड़ी बढ़ेगी। मतलब ये तो कॉम्बिनेशन और एक ऐसा रिजल्ट लेकर आएगा कि पता चला कि दोनों ही बैठकर रो रहे हैं, राइट। तो कोई ऐसा व्यक्ति होना चाहिए। तो आप कंफ्यूज हो, आपको समझ नहीं आ रहा कि किसके साथ में आगे बढ़ा जाए। और ऐसा भी हो सकता है कि ये कोई जॉब अपॉर्चुनिटी को लेकर हो, करियर को लेकर हो, कि कौन सा फील्ड आपको चूज करना चाहिए। तो एक कंफ्यूज्ड सी एनर्जी मैं महसूस कर पा रही हूँ। आप देख लो कि कौन सा सिनेरियो आपके साथ में रेजोनेट होता है। राशि आपकी वर्गो हो सकती है, लिब्रन एनर्जी भी है एंड यहाँ पर लियो एनर्जी भी निकल कर आती है, स्कॉर्पियन भी लग रही है मुझे। ये लो किंग ऑफ पेंटिकल्स भी हो गया यहाँ पर, ten of wands, three of wands, queen of pentacles, so and queen of cups भी है नीचे, देखो कमाल है। <laughs> सो आप बहुत बिलीव करते हो इन चीज़ों पर। एक तो I think soul connections पर एंड दूसरा कंपैटिबिलिटी बहुत मैटर करती है आपके लिए। आपको लगता है कि लोग समझौता करके नहीं रह सकते, बोलते हैं लोग समझौता करके रह लो, लेकिन समझौता काम नहीं आता बहुत दिनों तक। सोच है आपकी, कुछ दिनों तक तो चलेगा फिर नहीं, तो अटके हो कहीं ना कहीं और उसी सब के बारे में सोच रहे हो कि क्या किया जाए क्या नहीं। सो, कितना आपसे ये रेजोनेट होता है मुझे ज़रूर आप लोग बताएं, सुनकर बहुत अच्छा लगता है। कल वाली रीडिंग में बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स थे, पढ़ती हूँ तो मैं भी मोटिवेट होती हूँ, तो आप लोग मुझे ज़रूर बताएं कितना आपसे रेजोनेट हो रहा है। तो चलिए देखते हैं कि ये जो न्यू ईयर है ये आपके लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है। Let's see. सो इस वाले डेक से देखते हैं सबसे पहले। यहाँ पर आया है सबसे पहला आपके लिए कार्ड फोकस का। तो मे बी ये जो कंफ्यूजन है या ये जो हर्मिट मोड में आपका आना, इतने टाइम तक इस मोड में रहना, इस वजह से है क्योंकि आप फोकस नहीं बना पा रहे। मे बी आपका जो थर्ड आई चक्रा है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है क्योंकि आ, आपका पास्ट कहीं ना कहीं धुंधला सा था। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हिडन रही हैं आपके जीवन में, आपके पेरेंट्स को लेकर, आपके ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स को लेकर एंड आपकी पूरी फैमिली को लेकर, रिलेटिव्स को लेकर, या फिर आपको पढ़ने का बहुत शौक है, आप बहुत स्टोरीज पढ़ते हो या सीरीज देखते हो, तो उसके चलते आपको जल्दी विश्वास नहीं होता चीज़ों पर। एंड आपका, आपकी जन्म पत्री के हिसाब से भी ऐसा हो सकता है कि you know आपको हमेशा लगता है कि जो चीज़ें जैसी दिखाई दे रही हैं वैसी नहीं है, कुछ और है, और कई बार ऐसा होता भी है बट हमेशा नहीं होता। तो मे बी वो फोकस कहीं ना कहीं नहीं आपको मिल पा रहा है, जिसके चलते आपके सवालों के जवाब आपको मिले। तो फोकस आपका बनेगा, यानी कि थर्ड आई चक्रा जो है वो काम करना शुरू कर देगा न्यू ईयर से, ठीक है। यानी कि 2024 में ये जो धुंधलापन है, ये जो मून की एनर्जी है, वो कहीं ना कहीं सन की एनर्जी में बदलेगी, which is very good. मेरी सलाह माने तो आप एमेथिस्ट पहन लीजिए या फिर एमेथिस्ट के साथ में मेडिटेशन करना शुरू करिए। इससे काफी सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। ग्रेटिट्यूड, पिंक रोज, तो कहीं ना कहीं ये जो न्यू ईयर है ये आपको ये भी एहसास दिलाएगा कि बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो भगवान ने आपको दी हैं जिनके लिए आपको भगवान को धन्यवाद करना चाहिए। अच्छा, अब मैं बता दूं, हर्मिट के मोड का, हर्मिट के मोड का आना एंड ग्रेटिट्यूड कार्ड का आना ये बताता है कि कहीं ना कहीं जो आपके अभी सवाल जवाब चल रहे हैं आपकी लाइफ को लेकर, आपके फ्यूचर को लेकर, आ, इसके जवाब जब यूनिवर्स देगी तो आपका एक बहुत ही गहरा कनेक्शन यूनिवर्स से बनेगा एंड आप स्पिरिचुअलिटी में ऐसे उतरोगे कि फिर वापस इससे जाना नहीं चाहोगे। सो, मैं ये बता दूं, भले ही कार्ड यहाँ पर आए या ना आए, लेकिन आपकी एक बहुत ही सुंदर सी स्पिरिचुअल जर्नी नेक्स्ट ईयर शुरू होने वाली है, जिसमें आपका संबंध यूनिवर्स के साथ, एंजल्स के साथ या भगवान के साथ, जिनको भी आप मानते हो, बहुत गहरा होने वाला है। सो, काफी सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको खुद से ही मिल जाएगा। जैसे कि मैं बोलती हूँ ना कि अगर आप इंट्यूशन पर काम करते हो, अपनी अंतरात्मा की सुनते हो, तो आपको किसी भी रीडर के पास जाने की जरूरत नहीं है, किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाने की जरूरत नहीं है। आपके हर सवाल का जवाब आपके अंदर से ही निकलेगा। तो कहीं ना कहीं उस स्टेज पर नेक्स्ट ईयर आप पहुंचने वाले हो। कंग्रेचुलेशंस। और देखती हूँ एक कार्ड यहाँ पर आपके लिए आया है, प्रोडक्टिविटी नंबर 8। तो अबंडेंस की एनर्जी है ये कहीं ना कहीं। सो नेक्स्ट ईयर जो है आपके लिए एक अबंडेंट ईयर रहेगा जिसको आप हमेशा याद रखोगे। स्पिरिचुअल ग्रोथ भी है, पर्सनल ग्रोथ भी है और यहाँ पर आपके करियर को लेकर भी मैसेज आ चुका है। नंबर 8 है तो हम सभी जानते हैं कि अबंडेंस का नंबर ये है और किंग ऑफ पेंटिकल्स भी आया है। अब अगर वो वाला सिनेरियो आपसे रेजोनेट हुआ है जो मैंने सेकंड वाला रखा था कि आपके सामने 2 से 3 ऑप्शंस हैं, किसके साथ आपको जाना चाहिए एंड ऑल that, तो उसको लेकर भी क्लैरिटी आपको मिलेगी और जिस ऑप्शन के साथ आप जाओगे एक अबंडेंट लाइफ पाओगे। यानी कि उसी ऑप्शन को आप चूज करने वाले हो जिसके साथ में आपकी लाइफ में अबंडेंस आए। सो डोंट वरी। अभी आपको लग रहा है कि कोई इमोशनल है, कोई लॉजिकल है, कोई ऐसा कोई वैसा, जो कॉम्बिनेशन आप चाहते हो वो कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा नेक्स्ट ईयर, ठीक है। और ये खुद से होगा, सो डोंट वरी, परेशान मत हो कि अरे हम, हम कैसे जाने, आ, हम क्या प्रयास करें। कोई प्रयास मत करो, ये खुद से होगा। फॉरगिवनेस 96, हो सकता है अभी आपको 69 दिखता हो नंबर बहुत ज्यादा, नेक्स्ट ईयर ये नंबर दिखना शुरू हो जाएगा, यानी कि एक साइकिल आपका कंप्लीट होगा, ये सवालों के जवाब पाने का साइकिल। और उसके बाद बहुत सी चीज़ों के लिए अगर आपके मन में कोई दर्द है, कोई तकलीफ है, किसी तरीके की शिकायत है, उससे आप मुक्त हो जाओगे। खुद को भी माफ़ करोगे, दूसरों को भी माफ़ करोगे। मैंने कहा ना कि ये सब कुछ जो सारे कार्ड्स आ रहे हैं उससे मुझे लग रहा है जैसे आपकी फैमिली से कुछ जुड़े इश्यूज हैं, उसके चलते आप, आपको भी ट्रस्ट इश्यूज हो गए हैं, या कुछ आप पढ़ते हो या किसी ने कुछ किया है, लाइक सीरीज देखते हो, कुछ भी ऐसा जिसकी वजह से मन में एक डर, एक इनसिक्योरिटी है। तो जिनकी भी वजह से वो इनसिक्योरिटी है आप उनको माफ़ करोगे, और खुद से भी अगर कोई गलती हुई है तो खुद को भी माफ़ करोगे। बहुत से लोगों को लगता है ये बहुत मुश्किल है, मैं बोलती हूँ ना कि फॉरगिव कर दो सो that आप आगे बढ़ पाओ। बोलते हैं अरे आप बोल देते हो, बोलने में बड़ा इजी है, करने में बड़ा मुश्किल है। लेकिन मैंने किया है गाइस, इसलिए मैं बोलती हूँ। <laughs> जो चीज़ मैं करती नहीं वो आपको नहीं बोलती। मैं हमेशा रीडिंग्स करती हूँ तो अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, जो मैंने खुद कर पाया है वही बताती हूँ। तो कोशिश करोगे तो हो जाएगा। और ये खुद के लिए करना है, दूसरों के लिए नहीं। ऐसा नहीं कि उनको माफ़ कर दिया, कि उनको माफ़ कर देना है क्योंकि उनका भला हमें करना है। नहीं नहीं, हमें पहले खुद का भला करना है। तो अगर आप फॉरगिव नहीं करोगे ना तो आप अटके रह जाओगे, आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। अगेन, फॉरगिव करने का मतलब ये नहीं होता है कि उनको सेकंड चांस देना है। फॉरगिव करने का मतलब होता है कि हम उनसे जुड़ी कोई शिकायत मन में, कोई गुस्सा अपने मन में नहीं रखेंगे। हाँ, अगर वो आते हैं वापस तो ऐसा नहीं है कि उनको कहो welcome, फिर से आओ, फिर से हमें धोखा दो। नहीं, ये बेवकूफ़ी है। फॉरगिव कर दो मतलब हमारी आपसे कोई लड़ाई नहीं, शिकवा शिकायत नहीं, लेकिन आप अपने रास्ते जाओ, हम अपने रास्ते जाएंगे। ओके, सेल्फ डिसिप्लिन, तो ये भी नेक्स्ट ईयर कहीं ना कहीं इस पर भी आपका फोकस रहेगा। समय से उठना है, समय से सोना है, खाना है, पीना है, योगा करना है। वो तो अगर आप स्पेशलिटी में आते हो तो ये डिसिप्लिन्ड लाइफ जो हम सभी चाहते हैं, जिस पर हम काम नहीं कर पाते, तो वो ऑटोमेटिकली हो जाता है सब कुछ। The speciality हमें करवा देती है। तो ये कहीं ना कहीं नेक्स्ट ईयर आप सेलिब्रेट करेंगे। मैं कहूँगी हाँ, मेरे लिए सेलिब्रेशन है तो मैं वही वर्ड यूज़ करती हूँ। एंड यहाँ पर है मैनिफेस्टेशन, तो जो भी आपकी मैनिफेस्टेशन है वो कहीं ना कहीं नेक्स्ट ईयर पूरी हो जाएगी। एंड यहाँ पर भी आठ नंबर था, यहाँ पर भी आठ नंबर है। ओके, सो दोनों ही जो नंबर्स हैं, चाहे डबल एट हो चाहे एट एट हो, या अबंडेंस के नंबर है, तो अबंडेंस तो पक्की है फॉर you. ऑलराइट, और देखते हैं और क्या कार्ड्स हैं फॉर you. हाँ हाँ, एक नई जर्नी आपकी शुरू होगी और ये जर्नी अब ऐसी होगी जिसका अंत आपको पता होगा, ऐसे समझ लो। <laughs> अभी तक अभी जो हाल फिलहाल में चल रहा है, अभी तक ऐसा है कि आप एक ऐसी जर्नी में हो जहां पर आपको पता नहीं है आगे क्या होगा, बट कई सारे सवालों के जवाब मिलने के बाद में आप खुद अपनी जर्नी प्लान करेंगे, आगे बढ़ेंगे और आपको पता होगा कि एग्जैक्टली आप कहाँ जा रहे हो। क्लैरिटी, मैं उसी की बात कर रही हूँ। ये कार्ड पाइल नंबर वन में भी था, आप चाहे तो वो रीडिंग भी देख सकते हैं, शायद वो भी आपसे रेजोनेट करे। एक्सीडिंग एक्सपेक्टेशंस, तो कहीं ना कहीं और ज्यादा एक्सीलेंट आप बनेंगे और खुद पर एक भरोसा भी रहेगा कि हाँ मैं कर सकती हूँ या कर सकता हूँ। एंड जो बेचैनी से इस साल रही है, उस बेचैनी से आप मुक्त हो पाओगे, रेस्ट कर पाओगे। यूनिवर्स हर एक सवाल का जवाब आपको देती जाएगी, देती जाएगी, देती जाएगी। तो यही जो अभी जिंदगी बड़ी मुश्किल लग रही है ना, बड़ी आसान सी लगेगी न्यू ईयर से। ये आपके लिए होने वाला है। And taking action. Okay, so ये दोनों कार्ड्स पहले के रीडिंग में भी थे, आप चाहें तो उससे भी देख सकते हैं। अगेन विल रिपीट दिस। आप देख लेते हैं क्या रिसीव करने वाले हैं आप और सब कुछ, क्या गिफ्ट्स हैं for you. Rainbow, good news आपको मिलेगी, इंट्यूशन आपकी अच्छी हो जाएगी और भी ज्यादा, अभी भी है और ज्यादा अच्छी हो जाएगी। फेवरेबल चेंज, तो फेवरेबल चेंजेस रहेंगे आपके जीवन में। फेवरेबल चेंज का मतलब ऐसे चेंजेस जो आप चाहते हो। एंड एडवेंचर होगा। हम्म, गणेश जी का कार्ड आया है, ओवरकमिंग डिफिकल्टी, तो जो भी डिफिकल्टीज हैं उनसे आप बाहर निकलोगे, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था, यहाँ पर कंफर्म होता है। विजडम, यहाँ पर इंट्यूशन की एनर्जी है, यहाँ पर विजडम की एनर्जी है। अगेन जो मैंने आपको बोला था कि स्पिरिचुअलिटी से आप जुड़ोगे, यूनिवर्स से एक अलग ही गहरा कनेक्शन आपका बनेगा, तो वो जो मैंने मैसेज आपको दिया था वो यहाँ से कंफर्म होता है। ऑस्पिशियस टाइम्स अहेड, और आने वाला जो समय है वो काफी शुभ है आपके लिए, अच्छा है आपके लिए। एंड थर्ड मैसेज है आपके लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी, तो कोई बहुत ही अच्छी सी अपॉर्चुनिटी, अवसर आपको मिलेगा कुछ नया करने के लिए, क्रिएटिविटी दिखाने के लिए, अबंडेंस को अट्रैक्ट करने के लिए। विनिंग लॉटरी, लॉटरी <laughs> लगने वाली है। Material bliss in upcoming period, तो मटेरियल ब्लेस आप जिसको भी बोलो, जो भी आपकी डेफिनेशन है उसको लेकर, तो वो आप रिसीव करने वाले हो। ऑल राइट, तो अब हम देख लेते हैं हैंड रिटन मैसेजेस भी फॉर यू।
चलो ले लेती हूँ, दोनों अलग ही नहीं हो रहे। तो ये जो है मैसेज, प्लेफुलनेस, प्लेफुलनेस एनर्जी में कहीं ना कहीं आप आओगे, मस्ती करने वाले हो नेक्स्ट ईयर, ऐसा होगा। अगर आप अपना बचपना भूल गए हो, जो कि हमें से किसी को भी नहीं भूलना चाहिए, हम सभी के अंदर एक बच्चा है और जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है वो बच्चा चुप होके बैठ जाता है, ऐसा नहीं है कि चला जाता है, बट हमें उस बचपने में कभी ना कभी तो आना चाहिए, उस एनर्जी को एंजॉय करना चाहिए। तो वो एक मौका आपको मिलेगा नेक्स्ट ईयर, आप थोड़ा मस्ती कर पाओगे वापस से, जो कि ज़रूरी है हमारे अच्छी हेल्थ के लिए। यस, दूसरा मैसेज है for you, you will get back your stuck money. तो अगर आपका पैसा कहीं अटका हुआ है ना गाइस, तो वो आपको मिलेगा नेक्स्ट ईयर, ये भी होगा। Then we have good food, तो अच्छा खाना आपको मिलेगा। तो हो सकता है कि किसी पार्टी, किसी फंक्शन में मिले, या फिर अगर हेल्थ इश्यूज रहे हैं अभी तक नहीं आप कुछ अच्छा टेस्टी सा खा पा रहे थे, तो आप नेक्स्ट ईयर आपको मौका मिलेगा। एंड प्रोटेक्शन, आपको प्रोटेक्शन मिलेगा नेक्स्ट ईयर। ये एंजल्स से है जो प्रोटेक्शन आपको मिलने वाली है। न्यू ऑफिस, हो सकता है आपको ऑफिस चाहिए हो तो न्यू ऑफिस आपको मिलेगा next year. And then we have you will meet a guru, तो एक गुरु से आपकी मीटिंग हो सकती है, मे बी उन्हीं की वजह से आपका थर्ड आई चक्रा काम करना शुरू करेगा। एंड देन क्लैरिटी मिलेगी लाइफ को लेकर। एंड यहाँ पर है अ मैसेज फॉर यू, तो आपके एंजल से, आपके एंसेस्टर से या किसी पुराने मित्र से आपको एक संदेश मिल सकता है, ये बहुत ज़रूरी होगा। ऑलराइट गाइज, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे ज़रूर से बताएं गाइज, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। एंड uh, आप कोई नया टॉपिक चाहते हैं तो मुझे बताएं, टॉपिक लेकर आऊँगी। एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें इसको। सो, फिर मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hey guys, तो अगर आपने चूज किया है ग्रुप नंबर थ्री को एंड कार्ड नंबर थ्री को, जो कि है इमेजिनेशन, तो चलिए देखते हैं ये जो नया साल है ये आपके लिए क्या कुछ लेकर आने वाला है। तो इस कार्ड को मैं यहाँ पर लगा देती हूँ और शुरू करूंगी टैरो कार्ड से आपकी रीडिंग। पहले मैं देखूंगी करंटली आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। आप देखिएगा आपसे कितना रेजोनेट कर रहा है। अगर आपसे ये रेजोनेट करता है तो पूरा रीडिंग आप देखें, आपसे रेजोनेट होगा वो। एंड अगर नहीं करती है रीडिंग रेजोनेट तो कोई बात नहीं, जाने दो, नेक्स्ट टाइम के लिए वेट करते हैं। <laughs> यूनिवर्स हो सकता है अगली बारी आपके सवाल के जवाब दे दे। ऑल राइट, Knight of Wands, Justice, okay, Hanged Man, Page of Pentacles. Hmm, all right. तो किसी काम के पूरे होने का आप वेट कर रहे हो जो कि हो नहीं पा रहा, अटका हुआ है और आप उसको लेकर परेशान हो। ये कुछ भी हो सकता है। आपको लगता है कि ये ऐसा काम है जो कि चुटकियों में होना चाहिए था, लेकिन इसको इतना टाइम क्यों लग रहा है होने में? हो सकता है ये कोई प्रोजेक्ट के पास होने की बात हो, हो सकता है ये कोई बिजनेस शुरू करने की बात हो, हो सकता है ये किसी के साथ में रिलेशनशिप में जाने की बात हो, शादी की बात हो सकती है। ओके, एंड, uh, किसी से कम्युनिकेट करने की बात हो सकती है, मिलने की भी बात हो सकती है। मे बी आपको किसी से मिलना है क्योंकि आपको लगता है ये मीटिंग जरूरी है, मीटिंग नहीं हुई तो काम आगे नहीं बढ़ेगा। हम्म, और इसके लिए मेहनत आप कर रहे हो, अपना कर्म कर रहे हो, जस्टिस की एनर्जी है। सो, बोलते हैं ना आप अपना कर्म करो फिर वैसा फल आपको मिलेगा। तो आपको लगता है मैं मेहनत तो मैंने करी और इंटेंशन भी है मेरा वैसा ही कि काम पूरा हो जाए, निगेटिव भी मैं नहीं हूं, तो फिर इतना टाइम क्यों लग रहा है? रीयूनियन को लेकर भी हो सकता है ऐसा है, है ये वेटिंग एनर्जी है कहें तो। और कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है, दूसरा सिनेरियो मैं शेयर करना चाहूंगी कि आपके सामने दो सिचुएशंस हैं। एक में आपको तुरंत जवाब देना है एक्शन लेना है क्योंकि सामने वाला आपको फोर्स कर रहा है कि आप तुरंत ये काम करो, और दूसरी तरफ जो सिचुएशन है उसमें सामने वाला बहुत धीरे से काम कर रहा है और वो काम अटका हुआ है। मतलब दो तरीके की सिचुएशंस हैं, तो समझ नहीं पा रहे हैं आप कि कैसे हैंडल किया जाए। जो बैलेंस आप चाहते हो वो बैलेंस नहीं है। कहीं पर आपको बोला जा रहा है तुरंत आप जवाब यहाँ पर दो, डिसीजन लो, और एक तरफ वहां पर पूछताछ ही नहीं हो रही, बस ऐसे ही पॉज है। तो इत-, ये इतना जल्दी भी आपको नहीं चाहिए, इतना देरी भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आप फंसे हुए हैं। आप मुझे बताइएगा कि आपसे कितना रेजोनेट हो रहा है, <laughs> क्योंकि अगर ऐसा है तो ये तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देता है, ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देती है कि मैं दो तीन बारी ऐसी, अ, सिचुएशन में रही हूँ। बाप रे, जो बोझ सिर पर रहता है ना, तो आप किसी से कुछ कह भी नहीं सकते। आप किसी को जाकर बोलोगे ना, वो कहेंगे हाँ तो इसमें क्या है, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। मतलब तरीके देना बड़ा आसान हो जाता है ऐसे में, लेकिन वो तरीका काम आएगा हमारे ऊपर होता है, हम, हम कैसे काम में लाएं। बोलने वाले बोलते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली वो करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसा यहाँ पर मुझे लगता है। आप बताइएगा आपसे कितना रेजोनेट हो रहा है। और देखते हैं, आपके साथ ये भी होता होगा ना कि जैसे अगर आप किसी अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हो, नहीं आ रही, नहीं आ रही, नहीं आ रही, और अचानक से इतने सारे प्रपोजल्स एंड अपॉर्चुनिटीज आपके सामने आई और कुछ ऐसा होता है कि तुरंत आंसर दो, तुरंत आंसर दो, तो आप तुरंत तो नहीं सोच सकते ना कि ये इस अपॉर्चुनिटी को मैंने लेना है नहीं लेना है, क्या पता ये अच्छी लग रही है अच्छी ना हो। तो आप थोड़ा सा टाइम लगाते हो तो फिर सब कुछ चला जाता है, कुछ भी नहीं बचता। ये होता होगा आपके साथ, आप मुझे बताना। Sun, nine of pentacles, fool, four of wands. Specially ये शादी को लेकर होता है। अभी भी शादी को लेकर है क्या? <laughs> कोई है जो जल्दबाजी कर रहा है कि जल्दी फैसला बताओ और आगे चीजें बढ़ाओ, और आप हो सकता है किसी का वेट कर रहे हो कि उनकी तरफ से जवाब मिले तो फिर आगे चीजें क्लियर करी जाएं, तो वो नहीं हो पा रहा। <laughs> I understand, मुझे, मुझे पता है ये कैसा लगता है, I know. ये बहुत मुश्किल है, बहुत गुस्सा आता है ना गाइस ऐसे में, I know. <laughs> तो चलिए देखते हैं, बट don't worry, universe ना अब उसकी अपनी प्लानिंग होती है, परेशान मत हो, हो जाएगा क्लियर सब कुछ, क्लैरिटी मिल जाएगी। वैसे ही सन आया है। तो चलिए देखते हैं ये नया साल आपके लिए क्या कुछ लेकर आने वाला है।
नंबर 19, यहाँ पर है स्ट्रेंथ, जो कि आई थिंक बहुत ज़रूरी है आपके लिए हाल फिलहाल में। तो नया साल कहीं ना कहीं आपको स्ट्रेंथ देगा रिस्क लेने के लिए। हाँ, एक ये भी आ, आपके लिए मैसेज है कि शायद आपको रिस्क लेने की ज़रूरत है, लेकिन हिम्मत अंदर से नहीं आ रही। स्पेशली अगर आ, अगर ये शादी को लेकर है, शादी एक बड़ा फैसला है, तो अगर इसको लेकर है तो आपको स्ट्रेंथ चाहिए, क्योंकि किसी के साथ तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। वो स्ट्रेंथ अंदर से नहीं आ, आपको मिल पा रही है। ऑलराइट, तो कहीं ना कहीं वो स्ट्रेंथ आपको मिलेगी। और देखते हैं और क्या है आपके लिए। कम्युनिकेशन नंबर 2। ऑलराइट, तो अगर किसी से कम्युनिकेट आप करना चाहते हो तो कम्युनिकेशन आपका होगा। मे बी ये जो स्टक एनर्जी है वो इसी वजह से हो कि आप कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हो सामने वाले से, इस वजह से कुछ चीजें हैं जो अटकी हुई हैं, तो कम्युनिकेशन रहेगा नेक्स्ट ईयर, न्यू ईयर में। नेक्स्ट ईयर की बात नहीं कर रही, न्यू ईयर की बात कर रही हूँ। मतलब न्यू ईयर से मेरा मतलब है शुरुआती जो समय रहेगा। <laughs> न्यू ईयर तो वो तो पूरा ही है, शुरुआत का जो समय है तो उसकी बात कर रही हूँ। तो हाँ, आपका कम्युनिकेशन हो सकता है। आप, आप एक काम करो, आप मैनिफेस्ट करो इसको लेकर, एंड ग्रीन एवेंचरिन के साथ करना, ठीक है, आपका काम हो जाएगा। और कम्युनिकेशन में भी मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपको मैसेज मिलेगा पहले, हम्म, ऐसे बात भी हो सकती है, आ, मीटिंग भी हो सकती है। तो मैसेज का मुझे लग रहा है सबसे पहले मैसेज ही आपको आएगा। Number 7, passion, beetroot. Okay, so overall energy ये कहती है, जो भी कार्ड्स हैं, कि आ, आप कुछ करना चाहते हो, कुछ ऐसा जो आपके दिल के बहुत करीब है, नहीं कर पा रहे हो क्योंकि कोई ऑब्स्टिकल है और वो कम्युनिकेशन से जुड़ा हो सकता है। तो फाइनली आप कम्युनिकेट कर पाओगे। अगर आपको हिम्मत नहीं थी अभी तक कम्युनिकेट करने की, तो वो हिम्मत आपको मिलेगी, आप अपनी तरफ से करोगे, या फिर सामने से अगर किसी को करना है तो सामने से वो कम्युनिकेशन आएगा, ठीक है ना। और फिर आपकी जो गाड़ी है वो चल निकलेगी, जो कि अभी तक रुकी रही, ठीक है, ऐसा होगा न्यू ईयर में।
देखते हैं कितने लोगों से रेजोनेट होगा पाइल थ्री। बड़ा ही अलग सी एनर्जी है। I want to know कि कौन है वो लोग। फॉरगिवनेस, हम्म, फॉरगिवनेस की भी एनर्जी है। अगर आपको किसी से फॉरगिवनेस चाहिए तो आपको मिलेगी, और अगर आपको देने की ज़रूरत है तो मौका लगेगा आपको भी कि आप किसी को माफ़ करें और उनके साथ फिर आगे बढ़ें या कोई फैसला लें। तो ये भी है यहाँ पर फॉर you 96 के साथ में, एंड क्रिएटिविटी। हम्म, ये ऐसा भी हो सकता है कि ये किसी बिजनेस को लेकर हो, पार्टनरशिप को लेकर हो, किसी के साथ में आपने पार्टनरशिप करी अ, पहले और वो काफ़ी अच्छा, अ, अच्छा नहीं स्मार्ट पार्टनर था कि उसको सारी टेक्निक्स पता थी कि कैसे you know, profit लेकर आना है, कैसे काम करना है चीज़ों पर, मार्केट के बारे में बहुत अच्छी जानकारी थी। बट मे बी, अ, वो इंसान थोड़ा धोखेबाज टाइप था, तो कहीं ना कहीं उसके साथ में पार्टनरशिप आगे नहीं बढ़ी। अब दूसरे प्रपोजल्स आपको मिल रहे हैं लेकिन वैसा नहीं मिल रहा, तो मे बी उन्हीं का वापस आना हो, उनके साथ में फिर से आप, अ, अपनी जो, अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको पूरा करें, डीलिंग करें एंड वापस से अपनी क्रिएटिविटी पर काम करें, एंड then आपकी जो एक जर्नी है अबंडेंस तक की वो कहीं ना कहीं पूरी हो। लव पार्टनरशिप की भी यहाँ पर एनर्जी है, कार्ड आया है, तो अगर ये किसी लव कनेक्शन को लेकर है तो वहां पर भी वही चीज़ है कि वापस आना होगा एंड फॉरगिवनेस की एनर्जी है, हीलिंग की एनर्जी है, हीलिंग होगी, चीज़ें कहीं ना कहीं जो स्टक थी वो चल पड़ेंगी। कुल मिलाकर बात ये है आपके लिए कार्ड नंबर थ्री के लिए। एक्सेप्टिंग what is, hmm, acceptance की भी एनर्जी है यहाँ पर। सो, ये पता है क्या है, जैसे कि हम लोग होली में कहते हैं ना कि सारे झगड़े शिकायतें दुश्मनी भूल जाओ और अब हम वापस से दोस्त बनते हैं और फिर एक नई शुरुआत करते हैं, वो वाली एनर्जी मुझे लग रही है ओवरऑल कि कहीं ना कहीं इन्हीं सब चीज़ों की वजह से, अ, लाइक शिकायतें हैं, कुछ, अ, तकलीफें हैं, उनकी वजह से कहीं ना कहीं ग्रोथ आपकी रुक रखी है। तो फाइनली वो सब वापस से ना रीसेट कहना जिसको कहते हैं वो हो जाएगा नेक्स्ट ईयर, न्यू ईयर में, बीइंग इन the flow. और कहीं ना कहीं फ्लो के साथ आप आगे बढ़ना पसंद करोगे कि ठीक है जैसे जिधर भी यूनिवर्स भेज रही है उस तरफ चलते रहो। लेटिंग गो, जो कि मैंने अभी आपको बोला, let go की एनर्जी रहेगी।
यस, आप इस पर फोकस ज्यादा करोगे कि आ, मेरी हीलिंग कैसे हो रही है, सामने वाले की हीलिंग कैसे हो रही है, या चीजें आगे कैसे बढ़ रही हैं, ना कि इस पर कि किसी ने मेरे साथ बुरा किया या मैंने किसी के साथ बुरा किया, गुस्सा, शिकायतें, वो ईगो, वो कहीं ना कहीं आप जो है न्यू ईयर पर त्याग दोगे, ऐसा होगा। और अगर सामने वाला ये करके बैठा है तो वो कहीं ना कहीं त्याग देगा। आपकी मेहनत तो रंग लाने वाली है। बटरफ्लाई, मिस्टर प्रिंस और miss princess knocking and new things will be obtained. तो हो सकता है आपके जीवन में मिस्टर प्रिंस या मिस प्रिंसेस आए। लव पार्टनरशिप का कार्ड भी आया था, कुछ नई नई चीजें भी हो सकती हैं। God is Lakshmi feet, abundance and wealth. तो अबंडेंस आपके जीवन में आने वाली है, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। And wealth and positive vibes रहेंगी, जिनसे कि पूरा साल आपका कहीं ना कहीं जगमगाएगा। एंड ऑरा विल शाइन, आपका ऑरा जो है वो भी क्लींस हो जाएगा, क्योंकि फॉरगिवनेस की एनर्जी है। आप किसी को माफ करते हो ना तो खुद में बहुत बड़ापन सा महसूस होता है। एंड यहाँ पर है मैरिज में टेक प्लेस सून, मैरिज का कार्ड भी आया था। तो अगर ये सब कुछ मैरिज को लेकर है, अगर ऐसा है कि आप अटके हुए हैं किसी के जवाब की वजह से, तो जवाब आपको मिलेगा। शादी भी पक्की हो जाएगी, हो जाएगी शादी, ऑस्पिशियस फंक्शन होगा, एक शुभ फंक्शन होगा। एंड एनरिच्ड बॉन्डिंग, और बॉन्डिंग भी आपकी पहले से ज्यादा अच्छी हो जाएगी, जिनके भी साथ आप बॉन्डिंग चाहते हो। Things will manifest accidentally, love leaf है यहाँ पर, एंड सडन लव। तो नया प्यार भी लोगों के लिए आ सकता है, और अगर आप किसी का वेट कर रहे हो तो उनके साथ में एक वही, आ, उसी व्यक्ति के साथ में एक नएपन के साथ में प्यार को आप सेलिब्रेट करोगे, इस कनेक्शन को सेलिब्रेट करोगे। ऑल राइट, तो अब हम देख लेते हैं hand written chits. Let's see क्या मिलने वाला है। अ जॉब प्रपोजल, तो अगर आप किसी जॉब प्रपोजल का वेट कर रहे थे तो जॉब प्रपोजल आपको न्यू ईयर पर मिलेगा, आपको मेल आएगा। हो सकता है वो भी कम्युनिकेशन, इसके लिए भी कम्युनिकेशन का कार्ड था। Someone from your soul group, कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिलेगा जो कि आपके सोल ग्रुप से होगा, यानी कि जिससे आप पहली बार मिलोगे लेकिन आपको लगेगा कि आप पता नहीं कब से जानते हो, कितने जन्मों से। And a message for you, और अगेन यहाँ पर मैसेज का कार्ड है। मैंने आपको बोला था कि कम्युनिकेशन का कार्ड आया है, पर मुझे लग रहा है मैसेज आएगा। एंड सी यहाँ पर कंफर्मेशन है। समवन विल मीट यू, कोई आपसे मिलेगा जो आपके सोल ग्रुप से होगा। And you will connect to the universe, और यूनिवर्स के साथ में गहरा कनेक्शन आपका न्यू ईयर पर बनेगा। सो गाइज, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. फिर से मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye.